काहे मन तू डोलता हर मनसा पूरण हारो। Why do you waver, O my mind? The Lord is the fulfiller of hope and desires. Organic namereactions, Super Tricks Part 2 by Amrik Singh. <clears throat> Aldol condensation, ये सेल्फ कंडेंसेशन रिएक्शन है एल्डिहाइड एंड कीटोन की। हाँ जी, रिएक्शन दी गई है आपको डायग्राम में, ठीक है। एल्डोल को अगर ब्रेक करें, दो वर्ड से बना है एल्डिहाइड प्लस ऑल, तो इस रिएक्शन में रिएक्टेंट होंगे या एल्डिहाइड या कीटोन होंगे, और जो प्रोडक्ट बनेगा एल्डिहाइड ग्रुप होगा उसमें और अल्कोहल ग्रुप दोनों होंगे उसके अंदर, ठीक है। तो कंडेंसेशन का मतलब है हीट करने के बाद रिमूवल ऑफ वाटर आए। तो रिएक्शन कैसे होती है आपको बताया जा रहा है। कोई भी एल्डिहाइड है, अल्फा हाइड्रोजन दिखाया गया है रेड में, वही रिएक्शन देगा इस aldolcondensation को जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन होगा, वही एल्डिहाइड या कीटोन देता है इस रिएक्शन को। तो दूसरा एल्डिहाइड है, सेम मॉलिक्यूल है आपके पास, ठीक है, एल्डिहाइड दिखाया गया है। तो अब इसमें प्रेजेंस ऑफ बेस है जो रेड में दिखाया है, यहाँ से अटैक होना है कार्बोनिल, दूसरे मॉलिक्यूल के कार्बोनिल ग्रुप के ऊपर, और वहाँ पे जो अटैक होगा क्योंकि कार्बन डेल्टा पॉजिटिव होता है, और वहाँ से जो है कार्बन ऑक्सीजन वाला पाई बॉन्ड ब्रेक करेगा, ऑक्सीजन पे चला जाएगा, और जो हाइड्रोजन है यहाँ से लीव करेगा और वो ऑक्सीजन वाले नेगेटिव पे चला जाएगा, और हमारा जो प्रोडक्ट बनेगा उसको हम बोलेंगे एल्डोल। दैट इज एल्डोल अभी तक बना है, कंडेंसेशन अभी नहीं हुई। हीट करने के बाद वाटर निकलेगा, वाटर निकलने के बाद हमारे पास जो कार्बोनिल कंपाउंड ज्यों का त्यों रहेगा, जो अगर शुरू में दोनों एल्डिहाइड रहे हैं तो एल्डिहाइड ग्रुप रहेगा, दोनों कीटोन लिए हैं तो कीटोन ग्रुप रहेगा, यहाँ पे कीटो ग्रुप रहेगा, पर डबल बॉन्ड आ जाएगा बीच में एल्कीन का। तो ये है ऑल अबाउट aldolcondensation. अगली रिएक्शन है कैनिजारो। सपोज अगर करो कोई एल्डिहाइड है, उसके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, हमने बेस दे दिया, हीट कर दिया, तो क्या होगा? तो आपका aldolcondensation नहीं होना है क्योंकि अल्फा हाइड्रोजन तो है ही नहीं। Aldehyde and ketone which don't have alpha hydrogen atom, only aldehyde which don't have alpha hydrogen atom give this reaction. एक मॉलिक्यूल तो ऑक्सीडाइज होगा, दूसरे वाला रिड्यूस हो जाएगा। तो कैनिजारो का मतलब है कोई नहीं, जाओ अल्फा हाइड्रोजन, जिनके पास अल्फा हाइड्रोजन नहीं है एल्डिहाइड के पास, वही इस रिएक्शन को देते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ फॉर्मल्डिहाइड यूज़ किया है, एक ड्रॉप भी लोगे तो हज़ारों मॉलिक्यूल उसमें करोड़ों फॉर्मल्डिहाइड के आ जाएँगे। तो जब इसको बेस दिया गया तो वन मॉलिक्यूल तो रिड्यूस होने के बाद एल्डिहाइड के बाद बनता है अल्कोहल, और ऑक्सीडाइज होने के बाद बनता है sodium salt of carboxylic acid बनना है यहाँ पे, ठीक है जी। This reaction is also known as a disproportionation reaction because oxidation and reduction of the same takes place. Thank you for attending the lecture.